गुड मॉर्निंग एवरीवन सुबह के छः बज रहे हैं और विहान अपनी इन टॉफ़ियों के चक्कर में उठ गया है। बोल रहा मम्मा मुझे इनके साथ खेलना है। तो इसमें एक ये एल्पेनलीवी एक ये मेलोडी मैं आपको टाइप्स दिखा रही हूँ। एक ये पल्स वाली आपने खा रखी होगी मे बी इसके अलावा एक ये कॉफ़ी टोज़ वाली होती है ये। ये वाली देखो ये चार तरीके की टॉफ़ी है। चार ही है ना और तो नहीं है?
हाँ हाँ हाँ।
नहीं हाँ एक ये है। एल्पेनलीवी तो दिखा दी मैंने।
मैं एक है एक एक ये है।
हाँ ये है हम्म। इस तरीके से है। एक लेज का पैकेट इसमें रखा हुआ है विहान ने पूरा ये देखो।
ये ला ये ला
ये देखो आप। हाँ एक लेज है।
मम्मा वाओ ये जल मम्मा चॉकलेट ये भी है।
हम्म हम्म हम्म। तो ये भी मैं आपको शायद दिखाया नहीं ना उस दिन। इसमें भी टॉफियाँ भर दी इसने तो बाप रे। ये क्या किया आपने? इसमें क्यों टॉफियाँ भर दी? इसमें टॉफियाँ थोड़ी भरते हैं। तो ये इस तरीके की होती है। रुको मैं आपको दिखाती हूँ।
वो भी टॉफी।
ये स्ट्रॉबेरी में है। रुको मैं फ्लैश लाइट ऑफ़ करती हूँ, बच्चे से दिखेगी। ये रहा। तो इसमें इस तरीके की होती है ये।
ये जल्दी आती
और ये चॉकलेट वाला भी दिखाती हूँ।
बाय
ये अच्छी लगी मुझे, काफ़ी पसंद आई है। ओपन करते हैं।
इसमें तो चॉकलेट इसमें तो टॉफी है।
हाँ। इनकी हाँ।
अब मैं कर लूँ मैं
आपने इसमें क्यों रखी अपनी टॉफ़ी? हम्म? ऐसे नहीं करते बेटा। एक और है।
हाँ गंदी बात होती है फिर।
क्या गंदी बात होती है? नहीं है, अब नहीं है इसमें कोई टॉफ़ी। एक है। ये वाले जो इसके केक है, मैंने पीछे रख रखे हैं, संभाल के।
ठीक है।
हम्म, सारे वरना ख़राब कर देगा।
ये बच्चे खा जाते हैं फिर।
हम्म, एक रेवड़ी का पैकेट रखा है इसमें और इस तरीके से वेफर वाली कुछ चॉकलेट्स रखी हैं।
फिर बच्चे खा जाते हैं। फिर अपना बच्चा खा जाए।
बेटा यहाँ खिंडाना नहीं है, खिंडानी नहीं है, इसको डब्बा बंद करके रख दो।
नहीं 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 नहीं।
ये लगा देगा यहाँ, रात को मैंने उठाई थी सारी, यहाँ सजा देता है वो पूरे बेड पे। बाबू आज जल्दी उठ गया, इसकी नींद खुल गई इसी चक्कर में कि मम्मा मेरे को तो अपना टॉफियों का सेक्शन देखना है। ये डब्बा आपका ही है, ठीक है, इसमें ही सामान रख लो भर के।
नहीं एक मिनट। आपके डब्बा में भी नहीं आता। आपके डब्बे में भी नहीं आता। चॉकलेट।
ये
लेज लेज। मुझे ना एक्चुअली येलो वाले सबसे अच्छे लगते हैं, जो येलो पैकेट आता है ना इनका बट वो था नहीं, फिर मैंने ये वाला मंगवाया क्योंकि इसमें भी मिर्च कम होती है।
नहीं आती।
पहले मैं वो वाला खाती थी टोमेटो फ्लेवर लेकिन हाँ बोलो, आप भी बोलो।
मुझे ये ये तो ये आप आप ये जल्दी। विषम मैंने जली खाई थी ना।
खाई थी।
कोई ये भी खाई है।
हम्म
चलो अभी अभी ये भी खाई है।
हम्म। पहले तो टोपा पहन लो, ठंड का टाइम है रात सुबह का। आज विहान का स्कूल है, स्कूल जाएगा ना?
अभी ये भी खाई है।
हाँ स्कूल जाएगा विहान आज?
नहीं।
आज स्कूल है आपका।
अब स्कूल की छुट्टी है।
छुट्टी ख़त्म होगी बेटा, अब सारे दिन छुट्टियाँ थोड़ी होंगी, अब तो छुट्टियाँ ओवर हो गई हैं, अब तो स्कूल शुरू होगा विहान का।
ये भी खाई है।
हम्म
अब ये भी खाएँगे नहीं।
ये देखो इसकी टॉफियाँ। इसमें
बहुत सारी टॉफी।
हम्म
ओ भाई, बहुत सारी टॉफी। ओए भाई, ये मेरा टॉफी है। वाह
दुकान लगा दी पूरी विहान ने, बेच लो, टॉफियाँ बेचो।
बेटा टॉफी ले लो, टॉफी। बड़े बड़े टॉफी ले लो। मम्मा और कौन में जाएँगे?
हम्म
ये दुकान है।
दुकान है। ये देखिए आपको मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, इसमें भी दूध रखा हुआ है। इसमें भी देखो पतीले में दूध रखा हुआ है। एक मिनट, नीचे तो नहीं है। एक मिनट, ये देखो, इसमें ऐसे का ऐसा दूध रखा हुआ है। ये देखो, इसमें भी दूध रखा हुआ है। अब मैंने मम्मा को बोल दिया है कि या तो ये दूध ख़त्म हो, ये देखो, इसमें इसमें भी दूध का ये दही बनाया हुआ है अम्मी। क्या है, ये भी दूध रखा है देखो। इतना दूध अगर ऐसे, अब देखो डेढ़ किलो कर लिया दूध, उसके बावजूद इतना दूध बच रहा है तो फिर और कम करूँगी, किलो ही करूँगी रोज का। क्या फ़ायदा है, एक बार बताओ, पाँच सौ रुपये मैं दिन का कमाती नहीं हूँ, उसमें से नब्बे रुपये दूध का चला जाता है, और वो दूध कोई पिएगा ही नहीं तो फ़ायदा क्या इतना दूध लेने का, डेढ़ किलो दूध, इसलिए इतना दूध कर रखा था कि मम्मी डेली का पियेंगी एक दो गिलास रोज। वो चाय में लगेगा, थोड़ा बहुत विहान पिएगा, थोड़ा मैं पीऊँगी, लेकिन ऐसे का ऐसा बच रहा है, आपके सामने है, फिर दिल दुखता है भाई, पैसा, पैसों में चीज़ आती है, वो यूज़ में ही ना आए। तो अब मम्मा, अगर ये दूध आप या तो पी के आज की डेट में सारा दूध ख़त्म हो, नहीं तो हाँ किलो आज नहीं, किलो ही कर दो दूध फिर। क्योंकि फ़ायदा ही नहीं है ना, फिर इतना पैसा भी लग रहा है और वो चीज़ का यूज़ में तो आ नहीं रही ऐसी ख़राब फिर दूध का कुछ भी बनाने का क्या फ़ायदा है? किलो ही कर लेंगे। हम्म। आज से किलो ही कर लो। मैंने दो किलो किया था बीच में दस दिन दो किलो दूध आया, उसके बाद फिर मैंने देखा दूध दो किलो में तो वैसे ही बच रहा, फिर डेढ़ किलो किया, अब डेढ़ किलो में भी नहीं पूरा हो रहा, देख लो। तो फिर अब क्या करें? तो आज मैं बना रही हूँ चने की दाल। तो आज मैं ये वाले चावल बनाऊँगी, दावत सुपर बासमती, ये लॉन्ग ग्रेन है। Up to cooked grain up to twenty minute, पता नहीं बीस मिनट का टाइम लिखा है, शायद बीस मिनट में तैयार होता होगा। मैंने पहली बार मंगवाया है ये वाला पैकेट। मैं काफ़ी टाइम से ना लॉन्ग ग्रेन वाला चावल लाने की सोच रही थी, बट इसीलिए नहीं लाती थी कहीं ये ज़्यादा अच्छा लग गया खाने में, फिर नॉर्मल मीडियम साइज़ चावल जो सिंपल हम डेली खाते हैं वो अच्छा नहीं लगेगा और इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है नॉर्मल चावल के कंपैरिजन में, इसीलिए कभी नहीं ख़रीदा। बट इस बार पता नहीं क्यों मेरा मन कर गया, मैंने बोला पापा जी को भी बोला मम्मा को भी कि मम्मी मैं ये लॉन्ग ग्रेन वाला जो इंडिया गेट बासमती चावल होता है ना, मैं वो पैकेट मंगवाऊँगी। तो मैं दो पैकेट दो किलो चावल मंगवाया और ये भी अच्छा खासा चल जाएगा। तो ये ना अच्छा लग रहा था खाने में, सच में इसका ये वाला चावल इतना बढ़िया बनाना, इतना अच्छा लग रहा था खाना खाने में, क्योंकि ये चावल सच में लॉन्ग ग्रेन है, पूरा टूटा हुआ चावल नहीं है। और दाल भी बहुत अच्छी सिंपल सी बन गई थी। मैंने घी में छोंक लगाती हूँ दाल हमेशा, इसीलिए घी के डब्बे ख़रीद लिए थे। तो चलिए मैं, मुझे कुछ बात करनी है फ्लाइंग बीस्ट सर से। सर मैं आपकी वीडियो बहुत टाइम से देख रही हूँ। पहले तो मैं अपने बारे में बता देती हूँ, मैं एक सिंगल मदर हूँ सर। मैं ट्वेंटी सेवन की थी जब मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई थी और मेरा बेटा पैंतालीस दिन का था। तो यहाँ से मेरी जर्नी शुरू हुई थी यूट्यूब की, क्योंकि मेरे हस्बैंड की डेथ के पाँच महीने बाद मैं यूट्यूब पर आ गई थी, मैं वीडियोस डालने लग गई थी और मैंने काम भी बहुत किया है। आप मेरा काम देखोगे वीडियोस में तो आप देखोगे मेरे एक लाख सत्तावन हज़ार सब्सक्राइबर है। तो मैंने बहुत मेहनत से, मेरे को तीन साल हो गए हैं यूट्यूब पे काम करते हुए और मैंने दिन रात बहुत मेहनत करी है, क्योंकि यही मेरी रोज़ी रोटी है, यहीं से ही मैं अर्निंग करती हूँ, क्योंकि बच्चे के साथ नौकरी करना मुश्किल हो जाता है। देखिए आप आपको Ritu Maem भी करते हैं नौकरी, लेकिन तब बच्चे, बच्चों को आप संभाल लेते हो, मैंने देखा है आपके वीडियोस में। लेकिन मेरे साथ ऐसा है, मेरी मम्मी भी बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, तो मेरी मम्मी रहते हैं इस टाइम मेरे साथ और उनकी हालत भी ज़्यादा ख़राब है। वो ना जैसे शुगर के पेशेंट है और शुगर की वजह से उनका इन्फेक्शन बढ़ जाता है। तो वो उन, और वो भाग नहीं सकते बच्चे के पीछे पीछे। तो उन्होंने मुझे मना कर रखा है कि नहीं, नौकरी मत कर। तो मैं, मेरे पास यही एक ज़रिया है फ़िलहाल के लिए, क्योंकि जब तक बच्चा इतना समझदार नहीं हो जाता कि उसको घर में अकेला छोड़ के जाऊँ या मम्मा मम्मा तो बैठे हैं, लेकिन फिर इतना तो होना कि बाहर करंट की तारें होती है, वायरिंग कहीं भी भाग जाए बच्चा तो एक मदर के तौर पे टेंशन तो होती ही है। तो मम्मी ने मना कर रखा है, अभी 2024 में बोलते हैं साल डेढ़ साल और रुक जा। तो देखिए मुझे आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है sir, please please please. Actually मैं आपकी वीडियो शुरू से देख रही हूँ काफ़ी टाइम से, मुझे लगता है दो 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 ढाई साल हो गए हैं मैं आपकी वीडियोस देखती हूँ और मैं आपको टैग कर रही हूँ तो मेरी ये वीडियो आप तक पहुँच ही जाएगी। सर प्लीज़ मेरे साथ एक कोलेबोरेशन वीडियो बना लीजिए, मुझे इस टाइम सच में बहुत ज़रूरत है। मेरा चैनल आप <laughs> खुद ही देख लीजिए, मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए। देखिए आपके तो लाखों में व्यूज़ आते हैं, मुझे इतना नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ मेरे दस पंद्रह हज़ार व्यूज़ भी आते रहे, मैं दिन की तीन तीन वीडियो डाल डाल के मेहनत करके मैं निकाल लूँगी। मुझे इस टाइम देखिए अभी आप <laughs> समझ ही सकते हो, मेरे को अपने बच्चे की लाइफ अच्छी बनानी है, उस उसको सेट करना है, क्योंकि पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर है। तो आप, मैं नहीं, मैं यही सोच रही थी, जैसे कई बार मैं सोचती हूँ जब मैं वीडियोस देखती हूँ मुझे बहुत प्यारे लगते हैं रशी और पीहू दोनों ही, तो मैं सोच रही थी कि अच्छा लगेगा, मैं, मुझे पता है आप गुड़गांव में रहते हो तो मैं आ जाऊंगी विहान को लेके और हम कोई कोई भी चैलेंज वीडियो बना लेंगे, कोई कोई भी एक वीडियो आप बनवा दीजिए मेरे साथ और मुझे, मेरे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा। मैं ये तो नहीं कहती कि आपको बहुत मेरे से कोई फ़ायदा होगा, क्योंकि मेरा चैनल तो बहुत छोटा सा चैनल है, लेकिन हाँ आप आप करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। आप थोड़ा सा मुझे सपोर्ट कर दीजिए, मुझे सच में इस टाइम सपोर्ट की ज़रूरत है। और मैंने सिर्फ आप ही को मतलब सोचा कि आप ही से मैं हेल्प मांगूंगी यूट्यूब पर, क्योंकि मुझे लगता है कि आप वैसे तो कोलेबोरेशन वीडियोस आप नहीं बनाते हो, मैंने देखा है आप किसी भी चैनल के साथ नहीं किया आपने, बाकी यूट्यूबर्स करते हैं, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों आपके ना दोनों बच्चे बड़े प्यारे लगते हैं, क्यूट से, उनकी एक्टिविटी बहुत अच्छी लगती है और मेरे को लगता है कि आपके साथ कोलेबोरेशन करने में बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि विहान को भी बहुत इंजॉय करेगा मेरा बेटा और उनको भी अच्छा लगेगा रशी पीहू को। हम अच्छे से कहीं, मैं मैं Ritu Maem भी होंगे जब, तब मैं आऊँगी और तब अच्छे से कहीं अच्छे से घूम आएंगे साथ में, छोटे छोटे बच्चे हैं तो अच्छा लगेगा। बस पता नहीं क्यों आपके साथ ही कोलेबोरेशन करना चाहती हूँ मैं। मेरे मेरे चाहने का मतलब I mean to से, चलो मैं तो जो चाहती हूँ चाहती हूँ, आप आप प्लीज़ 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 मेरी इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि क्या मैं आ सकती हूँ। बस एक वीडियो बनवा लीजिए अपने साथ, कुछ भी कंपटीशन वीडियो, कंपैरिजन आजकल चल रही हैं कुछ भी इस तरीके की, या नॉर्मल वीडियो भी आपने।
वो कैब वाले भैया का भी चैनल प्रमोट किया था, मैंने वो वीडियो भी देखा था, आपने गिव अवे भी किया था और आईफोन देकर आए थे एक बच्चे को गाँव में जाके, मैंने वो वीडियो भी आपका देखा था। तो मुझे आपसे काफ़ी उम्मीद है, आप बहुत हेल्प करते हो, तो इसीलिए, और मैं आपकी, आपको बहुत सपोर्ट करती हूँ दिल से। तो बस इतना ही कहना था, आपसे रिक्वेस्ट है, आप चाहो तो मेरी इस वीडियो को इग्नोर भी कर सकते हो, आपके ऊपर है। मुझे इतना तो पता है ये वीडियो आप तक ज़रूर पहुँच जाएगा। ओपन करोगे या नहीं वीडियो वो अलग बात है, लेकिन कोशिश करूँगी थंबनेल इतना कैची लगाऊँगी कि आप ओपन कर ही लोगे वीडियो। और आप आप प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या मैं आ सकती हूँ मेरे बेटे को लेकर आपके घर, मुझे बस एक वीडियो बनवा दीजिए मेरी। तो ये देखिए, आप भी खाना खा लीजिए या आप हिसार आ जाइए, मैं हिसार की हूँ, हरियाणा की, और हिसार में आप आइए और मेरी मम्मा से भी मिलिएगा, मेरी मम्मी को भी बहुत अच्छा लगेगा आपसे मिलके। और मेरे पापा जी तो आपके बहुत फ़ैन हैं, वो तो कई बार बोलते हैं मेरे को कि मैं लेके जाऊँगा तुझे आपके घर, लेकिन मैं कहती ऐसे तो नहीं जा सकते जब तक आपसे बात ना हो जाए। तो इसीलिए वैसे भी आप हिसार आए हुए हो बहुत बार, तो मैं आपको, आप इधर आओगे हिसार तो मैं आपको ये पूरा एरिया दिखाऊंगी। कैपिटल सिटी ऑफ हिसार है, बहुत प्यारी जगह है ये, या इतने सुंदर सुंदर पार्क है। मुझे लगता है आप जैसे प्रॉपर्टी वगैरह लेते हो ना, तो आपके लिए प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के लिए बेस्ट जगह है। मैं आपको इतना मतलब इससे ज़्यादा सुंदर जगह आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी जो ये जगह है हिसार में। और मैं बताऊँ आपको, हिसार में और गुड़ गुड़गांव में भी ऐसी जगह नहीं मिलेगी कहीं भी आपको, कहीं चले जाओ आप, ये बेस्ट प्लेस है। तो आप यहाँ पे एक प्लॉट ले लीजिएगा, मैं आपको बहुत अच्छी जगह दिखाऊंगी अगर आपको लेना होगा तो फ्यूचर के लिए। बहुत ही प्यारी जगह है। आप सच में आप मुझे thank you बोलोगे बाद में कि हाँ मैंने इतना अच्छी जगह आपको सजेस्ट करी, यहाँ पे आपका दिल लग जाएगा, आप गुड़गांव छोड़ के हिसार आ जाओगे रहने के लिए, इतनी प्यारी जगह है। तो मेरा तो फ्लैट जहाँ मैं रह रही हूँ छोटी सी जगह है, वहाँ पे जैसे ये मिलता है ना ऑक्शन में, छोटा सा लिया हुआ है, एक कमरे का फ्लैट है। बाकी दूसरा मैं आपको प्लॉट दिखाऊंगी यहाँ पे। तो ये देखो ये खाना बन गया था और ये सुबह का टाइम मैं आपको दिखा रही थी। इस टाइम साढ़े सात बज चुके थे, विहान ने खाया नहीं, विहान मेरे साथ ही जाग गया। आज मैं सुबह उठ की साढ़े चार बजे, चार साढ़े चार बजे मेरी आँख खुल गई और विहान भी। चलिए मिल एंड करते हैं वीडियो का। लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। Bye bye.